हम लोग पढ़ रहे थे पैथोलॉजी, जनरल पैथोलॉजी। देखो एक सिस्टमिक पैथोलॉजी होता है, एक जनरल। तो अभी जनरल जनरल की पढ़ाई चल रही है। तो उसमें हम लोगों ने Cellular injury देखा था। Cellular injury में हम लोगों ने एडेप्टेशन देखा था। तो एक बार एडेप्टेशन आपको बता देता हूँ। एडेप्टेशन होता क्या चाहिए कि जो सेल इंजरी से बचने के लिए खुद को दूसरी चीज़ों में एडेप्ट कर लेती है। जैसे मैंने G R D G R D समझा दूंगा अभी। जी आर डी का एग्जाम्पल दिया था और आप लोगों का और भी बहुत सारे ब्रोंकियल में दिया था आप लोगों का। ट्रैकिया में, ट्रैकिया का कैसे pseudo stratified columnar epithelium change हो जाता है स्क्वैमस एपिथेलियम में, उसके जो सेल्स होते हैं ट्रांसफॉर्म कर जाते हैं। तो वो सारा कुछ देखा था। तो उसमें पहला आया था एट्रोफी। एट्रोफी में क्या होता है, सेल के नंबर और साइज इंक्रीज कर जाते हैं, डिक्रीज कर जाते हैं, जिसके कारण हमारा जो ऑर्गन होता है डिक्रीज कर जाता है। नेचुरल देखा जाए, फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल बोलते हैं मेडिकल में कि कोई बीमारी नहीं है। पैथोलॉजी माने डिजीज होता है और फिजियोलॉजिकल मतलब कोई बीमारी नहीं है, ये नॉर्मल सबके साथ होना। तो ब्रेन और बोन्स का जो है वो एग्जांपल आप दे सकते हो। एडल्ट फेज में जाने के बाद, ओल्ड फेज में जाने के बाद साइज कम हो जाते हैं। पैथोलॉजिकल में डिस्यूज, डिस्यूज में क्या होता है कि जैसे आप लोगों का पैरालिसिस का जो पेशेंट होता है वो रखे रखे बिना यूज किए हुए, जो हेमिप्लेजिया में बताया था, उसके जो सेल्स है ऑटोमेटिक इंजर्ड हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, ठीक है। और वहाँ का जो ऑर्गन होता है वो भी छोटा सा हो जाता है। जैसे पोलियो के पेशेंट में आप लोग देखते होंगे, अगर उसका पैर में अगर है तो वो पूरा एकदम छोटा हो चुका होगा। हाइपरट्रॉफी में क्या चीज होता है, सेल के जो साइज है वो इंक्रीज करते हैं, और सेल के साइज इंक्रीज करेंगे तो ऑर्गन भी इंक्रीज करेंगे। ऑर्गन दो जगह इंक्रीज करते हैं, एक हाइपरप्लेसिया और एक हाइपरट्रॉफी, समझे। जैसे एक्सरसाइज करते हो तो ऑर्गन इंक्रीज, वहाँ पे आप लोगों के मसल्स जो है वहाँ इंक्रीज कर जाते हैं। हाइपरप्लेसिया में भी मैंने बताया था कि ऑर्गन इंक्रीज कर जाते हैं अगर सेल के नंबर बढ़ जाए। कैसे रूही की कहानी सुनाया था, लीवर डोनेट करने से जो हो रहा था, लीवर डोनेट करते तो पूरा डोनेट नहीं करते। सर्जिकल थ्योरी में किसी भी चीज को डोनेट करने को लोबेक्टोमी बोलते हैं, ठीक है। किसी भी ऑर्गन को रिमूव करके सर्जरी से तो उसे लोबेक्टोमी बोलते हैं। तो एक लोब अगर डोनेट किया जाए तो वो ऑटोमेटिक रीजनरेट करके, बहुत हाई कैपेसिटी होती है इसकी, रीजनरेटिंग कैपेसिटी हाई होती है, तो रीजनरेट करके पूरा का पूरा लीवर बना लेगा। मेटाप्लेसिया क्या करता है कि दूसरे में चेंज हो जाता है। जैसे एक सेल मैंने बताया था स्मोकर है, तो वो क्रोनिक स्मोकर में क्या चीज pseudo stratified columnar epithelium change कर जाता है स्क्वेमस में, तो उसको बोलते हैं मेटाप्लेसिया। डाइप्लेसिया भी एक होता है, डाइप्लेसिया यूएसएमएलई के लिए इंपॉर्टेंट। डाइप्लेसिया में क्या होता है कि वो टोटली चेंज कर जाता है, कोई बता नहीं पाएगा कि किस ऑर्गन का है। यहाँ पे तो आप बता दोगे ना, इसे आप लोगों का टेस्ट होता है, ये टेस्ट वगैरह करके बता दोगे तो वहां पे मालूम चल जाएगा कि इस चीज का मतलब ट्रैकिया का ऑर्गन है, अरे ट्रैकिया का ये सेल है, ट्रैकिया खराब हुई है, ऑर्गन को पहचान लोगे। बट डिस्प्लेसिया में आप लोग नहीं पहचान पाओगे, समझे। अब जीआरडी था तो जीआरडी मैंने समझाया नहीं था। जीआरडी में होता क्या चाहिए, इसे गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज बोलते होता क्या चाहिए कि हम लोगों का एसिड नीचे गिर रहा होता है, जो हम लोग फूड खाते हैं वो बोलस के फॉर्म में अंदर जाता है और अंदर जाने के बाद हम लोगों का एसिड उसे डाइल्यूट करता है, समझे। तो वो एसिड गिरते जा रहा है, गिरते जा रहा है, ज़्यादा एसिड गिरने के कारण जो हम लोगों का गोबलेट सेल म्यूकस रिलीज करता है स्टमक को बचाने के लिए एसिड से, यहाँ पे जो होता है, यहाँ पे म्यूकस की लाइनिंग होती है स्टमक में, समझे। अभी ये जो लाइनिंग है ये भाई साहब खराब हो चुके हैं, तो ये खराब होने के कारण यहाँ से ना फिर यहाँ पे आएगा, समझे, ऊपर की तरफ फेंकने लगेगा वो। तो वो बोलते हैं पेशेंट आकर के बदहजमी जैसा फील हो रहा है, सीने में जलन लग रही है, तो वो सारा इसका सिम्टम्स है, समझे। यहाँ पे स्पिंस्टर होता है, स्पिंस्टर मतलब ये मत समझ लेना कि वहाँ पे कैप वैप होता है, वोमिटिंग नहीं हो पाएगा अगर कैप होगा तो, समझे, वाइट टाइप कुछ वैसा मत समझना। तो इस जगह पे आकर के इसोफेगस में आप लोगों का वहाँ का जो सेल है वो इंजर्ड होने लगता है। तो ये जो सेल है इंपॉर्टेंट है, यूएसएमएलई के लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो सेल है कॉलमनर सेल्स होते हैं, वो कॉलमनर क्या करते हैं, यहाँ पे स्क्वेमस होता है इसोफेगस में और यहाँ पे क्या होता है कॉलमनर। तो ये क्या करता है, बोलता है भैया मुझे भी म्यूकस लेयर चाहिए, नहीं तो एसिड से मेरा काम तमाम हो जाएगा। तो ये क्या करता है, स्क्वेमस भाई साहब कॉलमनर में चेंज होता है, कॉलमनर के पास होता है म्यूकस, और इसी को हम लोग बोलते हैं बैरेट्स इकोफेगस, इसोफेगस भी, ठीक है। स्क्वेमस से जो कॉलमनर एपिथेलियम में चेंज हो जाए, और कॉलमनर मेटाप्लेसिया भी बोलते हैं, और इसे हम लोग बैरेट्स इसोफेगस भी बोलेंगे, बैरेट्स इसोफेगस। समझ रहे हो ना क्या हो रहा है, गो समझे। तो यही सारा कुछ है और कुछ नहीं है इसमें। और बैरेट्स किसको बोलेंगे, कॉलमनर। अगर इस जगह पे हो ना कहानी गड़बड़ तब बैरेट्स, समझे। अगर बोला जाए कि इसोफेगस में हुआ है तो बैरेट्स मत लिख करके ना, वहाँ पे कैंसर अगर होता है तो इसोफेगस में जो कैंसर होते हैं तो उसे स्क्वेमस कार्सिनोमा बोलेंगे। अगर इस जगह पे कैंसर होगा किसी पेशेंट को तो उसे एडिनो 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 कार्सिनोमा बोलेंगे, समझे। वो कहाँ पे होगा, बैरेट्स इसोफेगस, तो इसे याद रखना। तो ये था आपका यहाँ तक। अब उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या चीज देखेंगे उसके बाद सेल इंजरी। तो सेल इंजरी में होता है क्या चाहिए, सबसे पहले सेल समझते हैं। पहले आपको बताता हूँ सेल में इंजरी क्या होता है, क्यों होता है। तो सेल की इंजरी कैसे होती है, सेल की इंजरी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो रीजन है वो है हाइपोक्सिया। हाइपोक्सिया क्या होता है कि जब किसी ऑर्गन में ऑक्सीजन कम पहुंचता है तब वहाँ की जो सेल है वो इंजर्ड होने लगती है। हाइपोक्सिया मतलब क्या चाहिए होता है, ऑक्सीजन का जो कॉन्सेंट्रेशन हो जाता है वो कम हो जाता है। ऑक्सीजन कम पहुंचे तो हाइपोक्सिया। और ऑक्सीजन कम क्यों पहुंच रहा है उसका रीजन क्या चाहिए होता है, इस्चीमिया। इस्चीमिया किसको बोलते हैं, किसी ऑर्गन में ब्लड का जाना कम हो जाए, ब्लड का फ्लो किसी ऑर्गन में कम हो जाए।
सॉरी, ब्लड का फ्लो अगर किसी ऑर्गन में कम हो जाए तो उसे हम लोग बोलेंगे इस्चीमिया। ब्लड का कम हो जाना इस्चीमिया, जहाँ पे ईमिया लगा हो ना समझ लेना कि ब्लड से रिलेटेड है। और एक होता है हाइपोक्सीमिया। हाइपोक्सीमिया, हाइपोक्सीमिया क्या चीज होता है? ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाए, ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल अगर कम हो जाए तो उसे बोलेंगे हाइपोक्सीमिया। और ब्लड कम हो जाए, उस ऑर्गन में ब्लड कम पहुंचे, ब्लड की फ्लो कम हो जाए तो बोलेंगे इस्चीमिया। ठीक है, हाइपोक्सीमिया, हाइपोक्सिया का यही रीजन है। और हाइपोक्सिया किसका रीजन है? सेल इंजरी का। जैसे अगर किडनी है, किडनी में अगर हम लोगों का समझ लो कि यहाँ पे किडनी के सेल्स इंजर्ड हो रहे हैं, तो इंजर्ड होने का रीजन क्या चाहिए कि यहाँ पे हो रहा है हाइपोक्सिया, हाइपोक्सिया हो रहा है जिसके कारण किडनी का सेल इंजर्ड हो रहा है। हाइपोक्सिया किसके कारण हो रहा है? Due to ischaemia. Ischaemia मतलब ब्लड की सप्लाई किडनी में नहीं जा पा रही है। अब ब्लड की सप्लाई किडनी में क्यों नहीं जा पा रही है? Because of atherosclerosis. Atherosclerosis क्या चीज होता है? जब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है या यहाँ पे क्लोटिंग होने लगती है ब्लड की। हार्ट अटैक का रीजन क्या चीज होता है? हार्ट अटैक में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़, बढ़ जाता है, जो कैपिलरीज होती है उसे ब्लॉक कर देता है। ठीक है, ब्लड की क्लोटिंग होने लगती है और वो कम से कम आपको नहीं भी तो टाइम लेता है पंद्रह से बीस मिनट, ज़्यादा ही बोल दिया, दस पंद्रह मिनट टाइम लेता है। After ten to fifteen minutes heart attack आ जाएगा। समझ में आ रहा है ना? तो एथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं इसे। और यहाँ पे बढ़ जाने के कारण कोलेस्ट्रॉल की लेवल ब्लड जो है ब्लॉक हो जाएगी, समझे, और ब्लड नहीं जा पाएगा। ब्लड नहीं जाना मतलब इस्चीमिया, और उसके कारण क्या हो जाएगा? हाइपोक्सिया। और हाइपोक्सिया जैसे हुआ सेल में क्या चीज हो जाएगा? इंजरी। एग्जाम्पल ले सकते हो ब्रेन हेमरेज। ब्रेन हेमरेज में क्या होता है? ब्रेन हेमरेज में स्ट्रोक हो जाता है। स्ट्रोक किसे बोलते हैं? ब्लड जब हमारे ब्रेन में जाता है, ब्लड जब ब्रेन में जाता है उसे हम लोग बोलते हैं स्ट्रोक, ठीक ना। और ब्रेन हेमरेज में भी यही सारा कुछ होता है, समझ रहे हो। ब्लड नहीं जा पाता है ब्रेन में तो ब्रेन हेमरेज हो जाता, समझ रहे हो ना। माइकोकार्डियल इन्फेक्शन भी बता दिया, हार्ट अटैक का जो रीजन है माइकोकार्डियल, माइकोकार्डियल इन्फेक्शन भी बोलते हैं, इन्फ्रैक्शन है इन्फेक्शन, ठीक है। आगे देखोगे इसे अच्छे से आगे समझोगे। ये सारे एग्जाम्पल है, क्या क्या है? ब्रेन हेमरेज है, माइकोकार्डियल इन्फेक्शन, ठीक है। ब्लड ब्रेन में नहीं पहुंच पा रहा उसे हम लोग स्ट्रोक बोलते हैं, रीजन है इसका ब्रेन हेमरेज का। और माइकोकार्डियल इन्फेक्शन अभी ये सारा कुछ बताया। आथेरोस्क्लेरोसिस, कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाता है, ब्लड सप्लाई जो होता है वो कम हो जाता है, और एक तरह से हार्ट अटैक की कंडीशन में दस से पंद्रह मिनट में वो आ जाता है, जब क्या होता है पूरी की पूरी ब्लड ही ब्लॉक हो जाती है।
ये सारा कुछ एग्जाम्पल है। अब और क्या क्या हो सकता है सेल इंजरी का? फिजिकल ट्रॉमा के कारण सेल हो रहा है, खेल कूद रहे हो, गिर गए तो वहाँ पे भी हो सकता है, फिजिकल ट्रॉमा भी हो सकता है। किसी केमिकल, एसिड और अल्कली से भी आप लोगों का हो सकता है। इलेक्ट्रिक करंट लग गया, ठीक है, करंट लगता है तो उस समय भी सेल जो है वो इंजर्ड होते हैं। रेडिएशन हो गया, रेडिएशन जैसे आप लोग बोल सकते हो एक्सरे वगैरह करवाने जाते हो, x-ray is very harmful for body, ठीक है, वहाँ से कैंसर होने का चांसेस इंक्रीज कर जाता है, तो रेडिएशन भी हो गया। और बात रही जो टावर वगैरह रहता है, वो टावर हो गया या टीवी के रेडिएशन हो गए या रेडियो के रेडिएशन हो गए, वहाँ से जो निकलती है वो इतनी पावरफुल नहीं होती है कि सेल को इंजर्ड कर दे, इफेक्ट करता है बट बहुत कम करता है। बट जो एक्सरे की रेडिएशन है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है, इतना करता है कि कैंसर का रिस्क को इंक्रीज कर देगा, ठीक है, कैंसर के रिस्क को इंक्रीज कर देगा, ठीक है। और ऑटो इम्यून हो गया, ऑटो इम्यून खुद की सेल खुद को ही मार लेती है, इसे बोलते हैं ऑटो इम्यून। और एक हो गया इन्फेक्शन, इन्फेक्शन अगर वायरस से इन्फेक्शन, इन्फेक्शन किससे, वायरस से हो गया, बैक्टीरिया से हो गया, प्रोटोजोआ से हो गया, फंगल्स का हो गया, तो इन सब चीज़ों से अगर इन्फेक्शन होता है तो भी सेल की इंजरी हो जाती है, समझे। तो ये था आपका Cellular injury क्यों होता है। थोड़े अच्छे से समझते हैं Cellular injury में हम लोगों को समझना क्या क्या है, Reversible एंड Irreversible, ठीक है। तो अभी तक तो देखा कि सेल में इंजरी हो क्यों रही है। अब एक्चुअली में सेल होता क्या है, ये होता है, मान लो ये सेल, सेल में होते हैं न्यूक्लियस, और सेल के अंदर क्या चीज होता है, लिक्विड भरा हुआ रहता है जिसे हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म। और इसमें क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है बताऊंगा मैं। और इसमें क्या क्या होता है, राइबोसोम्स होता है। ये हो गया राइबोसोम्स, ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, और ये हो गया न्यूक्लियस, और इसमें होता है लाइसोसोम्स। क्या चीज होता है, लाइसोसोम्स, ठीक है, लाइसोसोम्स। और, और कुछ नहीं, और बस हाँ, और एक एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम भी होता है, एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। बस अभी के लिए इतना ही जानो, इतना काफी है। और यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन, एक बात याद रखना, जो ह्यूमन में होते हैं वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सेल मेम्ब्रेन होते हैं, सेल वॉल नहीं होता। सेल वॉल आता है प्लांट में, समझे, मोटी सी लेयर की कवर होती है सेल वॉल। तो इतना कुछ होता है। और सेल मेम्ब्रेन जो होता है वो सेल मेम्ब्रेन किसका बना हुआ रहता है, मेड अप ऑफ फॉस्फोलिपिड, ठीक है, फॉस्फेट प्लस लिपिड फॉस्फोलिपिड, समझे। क्लास इलेवन में पढ़े होगे, सारा कुछ बेसिक है। अब यहाँ क्या हो कि यहाँ पे सेल अपना काम करना बंद कर दे, सेल क्या करवाता है? सेल करवाता है रिस्पायरेशन। देखो ब्रीथिंग अलग चीज होता है, ब्रीथिंग होता है सांस लेना, रिस्पायरेशन होता है ऑक्सीजन का यूज करके एनर्जी बनाना, use of oxygen to make energy, ठीक है, या फॉर्म एनर्जी, समझे। ऑक्सीजन का यूज करके एनर्जी बनाने को रिस्पायरेशन बोलते हैं। और ब्रीथिंग होता है नॉर्मल सांस लेना और एक्सहेल करना। अब एनर्जी कैसे बनाएगी सेल? बचपन में भी पढ़े होगे, ग्लूकोज प्लस O2 मिल करके। रिस्पिरेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? ऑक्सीजन। ग्लूकोज प्लस O2 मिल करके एनर्जी बनाती है ATP plus CO2 plus H2O। ये बचपन में भी पढ़े होगे। और जो हमारा एनर्जी एटीपी है ये कहाँ से आता है? कौन बनाता है सेल के अंदर? कौन प्रोड्यूस करता है? एनर्जी माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस करता है। और माइटोकॉन्ड्रिया के पास बहुत एटीपी होते हैं, इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Power house of the cell. Cell का ईंधन जो है ना वो है रिस्पायरेशन, समझ रहे हो? सेल की जो ईंधन है ये सारा कुछ, इसके बिना सेल नहीं चलेगी और सेल के बिना हम नहीं चलेंगे। बॉडी अगर चलाना है तो उसके लिए सेल को चलाना जरूरी है। अगर सेल मर गए तो इंसान मर जाएगा। यही चीज है नॉर्मल सी कॉन्सेप्ट, समझे। तो बॉडी का ईंधन है ये ग्लूकोज प्लस O2 से मिलकर के ATP plus CO2 plus H2O बनाता है। और हमारा जो एटीपी है वो माइटोकॉन्ड्रिया में आता है, माइटोकॉन्ड्रिया फॉर्म करते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया में ही बहुत सारे एटीपी होता है, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं power house of the cell. अब इसमें होता क्या चाहिए, अब समझो कि सेल की इंजरी कैसे होगी अगर डिफेक्ट हो जाए तो। अब मान लो कि ऑक्सीजन ना मिले, यहाँ तक तो ऑक्सीजन दे रहा हूँ तो रिस्पायरेशन हो जा रहा, सारा कुछ हो रहा। अगर मान लो ऑक्सीजन ना मिले, सबसे ज्यादा किसको डिफेक्ट करेगा? सबसे ज्यादा ये, अब देखो कैसे पकड़ना है किसको डिफेक्ट करेगा। ऑक्सीजन जाएगा तो एटीपी बनेगा, और एटीपी बनाने वाले भाई साहब कौन सा है? माइटोकॉन्ड्रिया। और माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी बनाएगा और एटीपी बनेगा तभी जा करके सेल चलेगा। सेल को चलाना है तो उसके लिए एनर्जी चाहिए, समझे, एटीपी चाहिए। और एटीपी बनाने वाला माइटोकॉन्ड्रिया, तो सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा माइटोकॉन्ड्रिया पे, ठीक है। तो अब होगा क्या, अब वो समझो हो क्या रहा है, यहाँ पे साफ साफ लिख देता हूँ मैं। पहले हुआ हाइपोक्सिया, ठीक है। इंजरी के लिए क्या चीज चाहिए, सेल की इंजरी के लिए, राइटिंग पे मत जाना, राइटिंग मेरी बचपन से ऐसी है। ऑक्सीजन क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा। अब हाइपोक्सिया के बाद क्या हो रहा, माइटोकॉन्ड्रिया का जो फंक्शन है वो हम लोगों का कम हो जा रहा है, मतलब एटीपी फॉर्मेशन नहीं हो पा रहा। जो एटीपी की फॉर्मेशन है वो हम लोगों का रिड्यूस है, एटीपी फॉर्मेशन नहीं है। और एटीपी की फॉर्मेशन नहीं होगी, एनर्जी नहीं मिलेगी, जाहिर सी बात है अगर आपको एनर्जी ना दिया जाए चल पाओगे आप लोग, डैमेज स्टार्ट हो जाएगा, सेल में डैमेज स्टार्ट होने लग रहा है, सेल में इंजरी आने लग रही है। तो अब समझ में आया कि सेल में इंजरी कैसे आती है। सेल से स्टार्ट किया मैंने और यहाँ से आपको बताया माइटोकॉन्ड्रिया का क्या काम है, respiration, oxygen, hypoxia, hypoxia because of ischemia, ठीक है। और इस्चीमिया से हम लोग यहाँ पे पहुंच गए कि हाइपोक्सिया होता है। हाइपोक्सिया क्यों होता है? इस्चीमिया के कारण। और इस्चीमिया के कारण हाइपोक्सिया, और हाइपोक्सिया हुआ तो सेल में माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन खत्म हो गया और एटीपी बनना खत्म हो गया, जिसके कारण सेल डैमेज हो गया, सेल में इंजरी आ गया, ठीक है, समझ रहे हो। अब सो यहाँ तक था, नॉर्मल है, बेसिक पहले कहानी की तरह समझोगे। हाइपोक्सिया, हाइपोक्सिया किसके कारण? ऑक्सीजन कम पहुंचा तो माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन कम हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन कम हो जाएगा मतलब एटीपी बनने कम हो जाएंगे, और एटीपी तब नहीं बनेगा तो सेल में डैमेज आ जाएगी, सेल में इंजरी हो जाएगी। यहाँ तक अभी देख चुके हैं हम लोग। अब होता क्या चाहिए यहाँ पे कि एटीपी जो है उस एटीपी को सबसे ज्यादा सेल के किस पार्ट में यूज होता है, मतलब किस जगह में सेल सबसे ज्यादा एटीपी यूज करता है। सेल की मेम्ब्रेन में लगे हुए होते हैं बहुत सारे पंप, और ये पंप सबसे ज्यादा एटीपी यूज करता है। और ये जो पंप होते हैं उस पंप को क्या बोलते हैं? Sodium potassium pump. कौन सा पंप? Sodium potassium pump. और ये जो पंप है, पंप का काम है सामान को इधर से उधर करना, समझ रहे हो। और जो सामान है वो है सोडियम एंड पोटेशियम। जो पंप है वो करता है क्या है कि सोडियम को बाहर फेंकता और पोटेशियम को अंदर लेता। पंप क्या करता है? सोडियम को बाहर फेंकता है, पोटेशियम को अंदर लेता है, समझे। होता क्या चाहिए समझ लो। सोडियम पोटेशियम पंप एक्चुअली में है क्या, मान लो कि अगर यहाँ पे पंप लगा हुआ और यहाँ पे सौ बंदे हैं और यहाँ पे दस बंदा, या ये गेट है, गेट प्रेशर लगा रहे हैं सौ बंदे और बाहर से है दस बंदे, अगर इन्हें अंदर आना होगा इजीली आ जाएंगे, क्योंकि इधर सिर्फ और सिर्फ दस है, बहुत आराम से सौ के सौ अंदर आ जाएंगे, समझे, समझ रहे हो। तो जब ये अंदर आएंगे इसे हम लोग बोलते हैं डिफ्यूजन। विदाउट एनी एनर्जी का यूज किए हुए बहुत इजीली अंदर आ जाएंगे, तो हम लोग डिफ्यूजन बोलेंगे। और ये जो दस है, ये दस को बाहर जाने के लिए बहुत सारा, ये जो दस है और बाहर सौ है, तो इन्हें ऊपर की तरफ जाने के लिए या इन्हें पुश करके जाने के लिए इन्हें क्या लगेगा, एनर्जी की ज़रूरत लगेगी। और जहाँ पे एनर्जी की ज़रूरत है उसे हम लोग बोलते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। कौन से ट्रांसपोर्ट बोलते हैं? एक्टिव ट्रांसपोर्ट। क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम लोगों को एनर्जी की ज़रूरत पड़ रही है, समझे। और इसी चीज़ को बोलते हैं सोडियम पोटेशियम पंप, समझ रहे हो। और ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं तो इंसान नहीं, वाइटल पंप होता है ये, समझ में आ रहा है ना, सोडियम पोटेशियम पंप। सेल को अगर जिंदा रखने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है सोडियम पोटेशियम पंप, समझे। अब होता क्या है कि सोडियम भाई साहब को बाहर फेंकता है ये पंप और पोटेशियम भाई साहब को अंदर रखता है। अब मान लो अगर जो हम लोगों का सोडियम है वो यहाँ पे ही रुक जाए, अब मान लो अब ये जो सोडियम पोटेशियम पंप है जो वो काम करना बंद कर दे, ठीक है, जो सोडियम पोटेशियम ये जो पंप है ना वो पंप काम करना बंद कर दे। क्यों काम करना बंद कर दे? क्योंकि यहाँ पे जो एटीपी यूज होती है सबसे ज़्यादा, वो एटीपी कम हो गई, ठीक है, एटीपी नहीं बन पा रही है, एटीपी नहीं मिल पा रही है, तो ये अपना काम करना बंद कर देगा। अब जैसे ही पंप में डिफेक्ट होगा यहाँ पे सोडियम जमा होना स्टार्ट हो जाएगा। क्या ये स्टार्ट हो जाएगा? सोडियम जमा होना स्टार्ट हो जाएगा। और सुने होंगे जहाँ पे सोडियम वहाँ पे पानी। नमक के डब्बे को अगर खुले छोड़ दोगे तो वहाँ पे पानी अट्रैक्ट कर लेता है वो, और गीला सा हो जाएगा, समझे। ज़्यादा पानी में अगर नमक घोल के पी लेते हो तो बीपी इंक्रीज कर जाती है, समझ रहे हो। ऐसे नॉर्मल सी बात है, सबको मालूम है ये सारा कुछ। तो ये क्या करेगा, ये भाई साहब पानी को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। सोडियम किसको अट्रैक्ट करता है? पानी को अट्रैक्ट करता है। तो क्या होगा, कुछ टाइम बाद ये जो सेल है ये सोडियम के साथ H2O आ जाएगा, और जैसे ही H2O आएगा यहाँ पे स्वेलिंग हो जाएगी, सेल कुछ ऐसा बन जाएगा, सेल में स्वेलिंग आ जाएगी, सेल कुछ ऐसा बन जाएगा, सेल फूलने लगेंगे, सेल क्या होगा, फूलने लगेगा, और इसे हम लोग बोलते हैं सेलुलर स्वेलिंग। इंपॉर्टेंट है सेलुलर स्वेलिंग। और क्या होगा, फूलते फूलते कुछ ऐसा बन जाता है, ऐसा करके छल्ले निकलने लगते हैं इससे, समझे, ऐसे निकलने लगते हैं ये गोल गोल सा, और इससे हम लोग बोलते हैं ब्लेबिंग। ब्लेबिंग क्या बोलते हैं, ब्लेबिंग। तो सेल में क्या चाहिए होता है, सेलुलर स्वेलिंग हो जाता है। क्यों हो रहा है? क्योंकि सोडियम पोटेशियम पंप बंद कर गया अपना काम करना। जैसे ही बंद कर देगा सोडियम अंदर रह जाएगा, और सोडियम अंदर रहेगा पानी को खींचेगा, और पानी जाएगी तो जाहिर सी बात है पानी भर जाएगा सेल में और वो स्वेल कर जाएगा, जिसे हम लोग सेलुलर स्वेलिंग बोलते हैं, और इसे हम लोग ब्लेबिंग भी बोलते हैं, समझे। और क्या चीज बता दिया आप लोगों को, ये सब नॉर्मल चीज़ है। ये इतना मालूम होगा कि अगर नमक के डब्बे को छोड़ दिया जाए खुला तो वो पानी अट्रैक्ट कर लेगा। खाने में अगर नमक ज़्यादा ले ले तो बीपी आपका इंक्रीज हो जाता है, समझे।
है ना ऐसा। तो पहला स्टेप क्या चीज हो जाता है आपका, सेलुलर स्वेलिंग। अब, अब थोड़ा रिस्पायरेशन को अच्छे से समझ लेते हैं, समझे। रिस्पायरेशन को थोड़ा अच्छे से पढ़ लेते हैं एक बार। रिस्पायरेशन में कहानी में क्या है, तो रिस्पायरेशन में होता है क्या चाहिए, पहले तो हम लोगों का ग्लूकोज ग्लूकोज से बनता है, ग्लाइकोलाइसिस ग्लाइकोलाइसिस होता है, ग्लूकोज से क्या होता है ग्लाइकोलाइसिस, और ग्लाइकोलाइसिस से क्या चाहिए होता है क्रेब साइकिल। क्या होता है क्रेब साइकिल, क्रेब साइकिल। और क्रेब साइकिल के बाद क्या चाहिए होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन और ट्रांसपोर्ट चेन, और ये दोनों माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं। ग्लाइकोलाइसिस जो है हम लोगों का कहाँ पे होता है, साइटोप्लाज्म में होता है। ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में होता है और ये माइटोकॉन्ड्रिया। और सेल के लिए ये दोनों चीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं होगा तो ये नहीं हो पाएगा। ईटीसी अगर नहीं हो पाए तो क्रेब साइकिल होना इम्पॉसिबल है, समझे। और ये करवाने के लिए आपको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। किसकी रिक्वायरमेंट है, ऑक्सीजन बहुत जरूरी है। ये हो भी सकता है ग्लूकोज से ग्लाइकोलाइसिस तक जाना बिना ऑक्सीजन का पॉसिबल है, दो एटीपी का फॉर्मेशन होगा, ये पॉसिबल है, बट आपको क्रेब साइकिल और ईटीसी करना है तो आपको ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए। यहाँ पे टोटल 34 एटीपी प्रोड्यूस करवाते हैं, ये सबसे ज़्यादा एटीपी प्रोड्यूस करवाएंगे, समझ रहे हो ना। तो क्रेब साइकिल और ईटीसी जाने के लिए आपको ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए। ये बिना ऑक्सीजन का भी हो सकता है। और बिना ऑक्सीजन का होने के कारण ग्लाइकोलाइसिस से डायरेक्टली हम लोगों का क्या फॉर्म हो जाता है, लैक्टिक एसिड। और ये जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया था कि ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हो तो बॉडी में पेन हो जाता है। बॉडी में पेन क्यों होता है, क्योंकि O2 decrease हो जाता है, और O2 decrease होने के कारण हम लोगों का ग्लूकोज से डायरेक्ट ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस से लैक्टिक एसिड बन जाता है, समझे। और लैक्टिक एसिड फॉर्म होने के कारण जो मसल है उस मसल्स में पेन करते हैं। अब समझ में आ गया, जिम वगैरह जाते होगे या नॉर्मल एक्सरसाइज करते होगे तो मसल में पेन क्यों होता है, क्यों, क्योंकि लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और इसी को हम लोग बोलते हैं एसिडोसिस। मेडिकल टर्म में इसे हम लोग बोलते हैं एसिडोसिस। क्या होता है एसिडोसिस, मतलब न्यूक्लिक एसिड का डैमेज होना। न्यूक्लिक एसिड मतलब डीएनए का डैमेज हो जाना। डीएनए क्या होता है, डैमेज हो जाता है, क्लम्प कर जाता है, क्लम्पिंग भी बोल सकते हैं इसे, समझे, क्लम्पिंग भी बोल सकते हैं। डीएनए डैमेज हो जाता है, डीएनए क्लम्प कर जाता है, डीएनए क्लम्पिंग, एसिडोसिस। यहाँ से डायरेक्ट क्यों ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा, ये चीज इतना समझ लो। डीएनए क्लम्पिंग हो गई है, क्यों हो गई है, ऑक्सीजन नहीं मिला, आगे की साइकिल नहीं बढ़ी, ग्लाइकोलाइसिस से लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन हो गई। सिंपल सा फंडा है ये। अब एक और पंप होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पंप है, कैल्शियम पंप, ठीक है, कैल्शियम पंप।
तो कैल्शियम पंप, ये पंप करता क्या है, ये पंप हम लोगों का कैल्शियम को या तो अंदर रखेगा और कहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को दे देगा, नहीं तो बाहर फेंकेगा। सिंपल सी बात है भैया, साइटोप्लाज्म में मतलब सेल के अंदर कैल्शियम रहना बहुत ही घातक साबित होता है, समझे। तो ये क्या करता है, या तो ये जो पंप है या तो यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इसे दे देगा, नहीं तो इसे बाहर फेंकेगा पंप जो लगा हुआ होता है, और कैल्शियम को अंदर नहीं रहने देगा। कैल्शियम अंदर रहता है तो बहुत ही घातक साबित होगा सेल के लिए। तो अब हो क्या रहा है कि यहाँ पे जो हमारे पंप है वो पंप काम करना बंद कर दे रहे हैं। क्यों काम करना बंद कर दे रहे हैं? क्योंकि इन्हें एनर्जी एटीपी नहीं मिल पा रही है। तो अब इसके कारण क्या होगा, कैल्शियम का एक्युमुलेशन होगा सेल के अंदर, कैल्शियम जमा होने लगेंगे, और जैसे ही कैल्शियम जमा होंगे तीन चीज़ों को एक्टिवेट करेगा। क्या करेगा? तीन चीज़ों को एक्टिवेट करेगा। सबसे पहला ये एक्टिवेट करेगा फॉस्फोलाइपेज, फॉस्फोलाइपेज, और फॉस्फोलाइपेज जैसे ही एक्टिवेट होगा ये क्या करेगा, मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करने लगेगा। किसे डाइजेस्ट करता है फॉस्फोलाइपेज? मेम्ब्रेन को डाइजेस्ट करता है। दूसरा एंजाइम करता है एंडोन्यूक्लियस को एक्टिवेट, और एंडोन्यूक्लियस जैसे ही एक्टिवेट होगा डीएनए को डाइजेस्ट करने लगेगा। समझ में आया? तीसरा करता है प्रोटीएज। प्रोटीएज जैसे ही एक्टिवेट होगा ये क्या करेगा, प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगा। समझे? किसको डाइजेस्ट कर लेगा? प्रोटीन। मतलब फॉस्फोलाइपेज, एंडोन्यूक्लियस और प्रोटीएज तीनों मेन एंजाइम्स एक्टिवेट हो जाएंगे, जिसके कारण मेम्ब्रेन डाइजेस्ट होने लगेंगे, डीएनए डाइजेस्ट होने लगेगा, प्रोटीन डाइजेस्ट होने लगेगा। समझे? और प्रोटीएज समझ रहे हो ना, सेल किससे बना हुआ रहता है, पढ़े होगे, लिपिड प्लस प्रोटीन एक होता है हम लोगों का 50, लिपिड प्लस प्रोटीन पचास पचास परसेंट होता है यार। ये एनसीईआरटी में ग्यारहवीं क्लास का पढ़े होगे, वहाँ 49% ये दिया होगा, 51% ये दिया होगा। ये होता है सेल मेम्ब्रेन में, समझे? ये सेल मेम्ब्रेन का, ये वहाँ पे पढ़ोगे भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन और बाइलिपिड लेयर जो लगा हुआ रहता है, बाइलिपिड लेयर मेम्ब्रेन पढ़ोगे, पढ़े होगे एनसीईआरटी, सॉरी एक्चुअली ये नीट के लिए भी है तो थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाता है। सो ये सारा कुछ तीन एंजाइम एक्टिवेट करता है, समझे? और ये होता है क्या चाहिए, ये इन्हें रिलीज कौन करने वाले हैं, रिलीज करने वाला एंजाइम होता है लाइसोसोमल एंजाइम। ये जो है ना, ये सारा लाइसोसोमल रखता है और लाइसोसोमल हाइड्रोलाइटिक एंजाइम रखता है। और ये नीट यूजी का बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, लगातार 3-4 साल पूछा जा चुका है, समझे? और इसे सुसाइडल बैग भी बोलते हैं। सुसाइडल बैग क्यों बोलते हैं वो अभी जानेंगे, इसे सुसाइडल बैग क्यों बोलते हैं। अगर ये फट जाए ना, बैग में होता है झिल्ली की तरह होता है, झिल्ली में समझो कि पानी भरा हुआ रहता है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम रहते हैं, ये सारे एंजाइम्स रहते हैं। अगर ये फट जाए तो पूरा का पूरा सेल खा जाएगा, क्यों सेल खा जाएगा? एक तो पहले मेम्ब्रेन डाइजेस्ट करेगा, डीएनए डाइजेस्ट करेगा, प्रोटीन डाइजेस्ट करेगा पूरा। अगर ये सेल है, ये सेल है जो कि ऐसे है, ये पूरा खा करके टुकड़ा टुकड़ा ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाता है, इसी को बोलते हैं सुसाइडल बैग। तो हम लोगों का क्या चीज रिलीज कर देता है, लाइसोसोमल जो अपने एंजाइम है वो रिलीज कर देते हैं, समझे। और जैसे ही रिलीज करते हैं सारा कुछ एक्टिवेट है, सेल खत्म होने लगता है, बैग फट जाता है। बैग अगर लाइसोसोम का फट गया तो सेल का देख लो क्या हो रहा है। ये नॉर्मल सी अगर इसको समझते हैं, यहाँ पे सेल क्या कर रहा है, सेल को डाइजेस्ट कर जा रहा है, जो सेल है डाइजेस्ट कर जाती है। अब इसे हम लोग एक तरह से समझते हैं, स्टार्टिंग से जो हम लोगों ने पढ़ा, हम लोगों ने क्या पढ़ा, पहले हाइपोक्सिया हुआ। हाइपोक्सिया मतलब ऑक्सीजन की कमी, ऑक्सीजन की कमी को हम लोग हाइपोक्सिया बोले। और जैसे ही ऑक्सीजन की कमी होगी हम लोगों का रिस्पायरेशन कम होगा। क्यों कम होगा रिस्पायरेशन? क्योंकि हम लोगों का जो एटीपी बनाने की प्रोसेस है, रिस्पायरेशन मतलब क्या, एटीपी ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन से ATP plus CO2 plus H2O बनता है। तो एटीपी बनाने का प्रोसेस जो है कम हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों का एटीपी नीचे आ गया, ठीक है। और एटीपी फॉर्मेशन कम हो गया तो हम लोगों का जो सोडियम पोटेशियम पंप है काम करना बंद कर देगा। जैसे ही सोडियम पोटेशियम काम करना बंद कर जाएगा, क्योंकि इसे एनर्जी चाहिए और एनर्जी देगा एटीपी, तो ये काम करना बंद कर देगा, तो सोडियम सेल में जमे होने लगेंगे। और जैसे सो, सोडियम वहाँ पे रुकेगा, सोडियम नहीं फेंक पाएगा सेल बाहर, तो H2O के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है, जमा होने लगेगा, एक्युमुलेट। H2O के साथ रिएक्ट करेगा और पानी भर जाएगा। जैसे ही पानी भरेंगे स्वेलिंग हो जाएगी सेल में, जिसे हम लोग सेलुलर स्वेलिंग भी बोलते हैं और ब्लेबिंग भी बोलते हैं। छल्ले नुमा स्ट्रक्चर आ जाएगा, कुछ ऐसा करके, ऐसा करके कुछ स्ट्रक्चर बन जाता है <coughs> ये, ठीक है, इसे हम लोग ब्लेबिंग बोलते हैं। अब दूसरा क्या चीज़ था हम लोगों का, कैल्शियम पंप। कैल्शियम पंप काम करना बंद कर दिया, क्यों? एनर्जी नहीं मिल रहा, और कैल्शियम किया तो एंजाइम जो है हम लोगों का एंजाइम एक्टिव हो गया, ठीक है, एंजाइम क्या हो गया, एक्टिवेट हो गया। फिर क्या चीज़ आता है, फिर हम लोगों का लैक्टिक एसिड एसिडोसिस आया। लैक्टिक एसिड एसिडोसिस क्या चीज़ करता है, डीएनए का क्लम्पिंग करवाता है। तो ये क्यों होता है, ये नॉर्मल से मैंने बताया था ना, जो हम लोगों का ग्लूकोज है, ग्लूकोज से बनता है ग्लाइकोलाइसिस, और ग्लाइकोलाइसिस यहाँ ऑक्सीजन नहीं भी रहेगा ना तो ये अपना काम कर देगा, ग्लूकोज से ग्लाइकोलाइसिस में कन्वर्ट हो जाएंगे, मतलब बना लेगा, ये प्रोसेस जो है ये आगे बढ़ जाएगी, समझे। बट ग्लाइकोलाइसिस के बाद हम लोगों का क्रेब्स साइकिल होता है और ईटीसी होता है। इसके लिए हम लोग ईटीसी मतलब एटसेट्रा नहीं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन बोलते हैं इसे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को ऑक्सीजन की ज़रूरत है और ये नहीं बन पाता है तो ग्लाइकोलाइसिस से डायरेक्ट लैक्टिक एसिड की फॉर्मेशन हो जाती है और इसी को हम लोग बोलते हैं एसिडोसिस। तो वही है लैक्टिक एसिडोसिस, और ये होता है तो डीएनए क्लम्प कर जाता है, डीएनए की क्लम्पिंग हो जाती है।
समझे? डीएनए क्लम्प और लास्ट जो हम लोगों का सेल पूरा का पूरा डाइजेस्ट हो जाता है, कब होता है? जब हम लोगों का लाइसोसोमल एंजाइम रिलीज हो जाते हैं, लाइसोसोम के जो एंजाइम होते हैं वो रिलीज हो जाते हैं। तो पूरा का पूरा प्रोसेस यही है। एग्जाम में अगर पूछता है तो यही सारा कुछ लिखना है सेमेस्टर में। बाकी अगर एमसीक्यूज वगैरह देखा जाए neet PG में, वो मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा कैसे क्या होता है। तो ये सारा आपका प्रोसेस है Cellular injury का, यही मेन प्रोसेस है। ये सारा कुछ Reversible और Irreversible में दोनों लिखना, बाकी Reversible में क्या अलग है और Irreversible में क्या अलग है वो मैं बताऊंगा, मतलब डिफरेंस बिटवीन Reversible और Irreversible, समझे? इतना प्रोसेस Reversible में भी होगा, Irreversible में भी होगा, कुछ डिफरेंस है जो कि Irreversible में एक्स्ट्रा होगा। जैसे यहाँ पे आप लोगों का ब्लेबिंग होगा, ब्लेबिंग जो मैंने बताया था छल्ले नुमा स्ट्रक्चर बन जाता है, तो यहाँ पे जो ब्लेबिंग होगा ज़्यादा होगा। फिर यहाँ पे राइबोसोम्स का डिसअटैचमेंट होगा, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा सब, अभी नहीं बताऊंगा। यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम के साथ राइबोसोम्स जुड़े हुए होते हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, जो कि क्या करते हैं, प्रोटीन की सिंथेसिस करते हैं। राइबोसोम्स क्या करते हैं, प्रोटीन की सिंथेसिस करते हैं। और ये जो राइबोसोम्स एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम से जुड़े होते हैं, पानी भरने के कारण डिसअटैच्ड हो जाते हैं, ऐसे हो जाता है। यहाँ पे राइबोसोम्स आ जाता है जो एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम के साथ जुड़े होते हैं, जिसे हम लोग रफ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम भी बोलते हैं। और जहाँ पे नहीं होता है राइबोसोम्स एंडोप्लाज्मिक के साथ, उसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम करते हैं। इसका काम होता है प्रोटीन का सिंथेसिस रफ का, तो ये डिसअटैच हो जाता है, समझे। फिर माइलिन फिगर्स बनते हैं, माइलिन फिगर्स क्यों बनते हैं वो बताऊंगा। फिर और भी स्टेप्स हैं, सारा नेक्स्ट क्लास में करूंगा। वहां पे आप लोगों का समझो कि Reversible और Irreversible की कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगी। उसके बाद नेक्रोसिस, नेक्रोसिस के बाद एपोप्टोसिस, एपोप्टोसिस के बाद आप लोगों का कैल्सिफिकेशन, कैल्सिफिकेशन के बाद इन्फ्लामेशन, खत्म। सो thanks और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।